जय हिंद साथियों, स्वागत है सभी लोगों का उत्कर्ष क्लासेस के इस प्लेटफॉर्म पर, जिसमें आज हम बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक को समझने वाले हैं जिसका नाम है जनजातीय हाट बाजार। अर्थात जो इकोनॉमी वाला मेंस वाला भाग है उसमें एमपी में जनजातीय हाट बाजार ये जो टॉपिक है ये जुड़ा हुआ है और इस बार के सिलेबस में ये नया है और नया आपके लिए है, लेकिन जनजातीय हाट बाजार हमारी भारतीय संस्कृति का एक अमूल्य अंग है। उस अंग को समझते हैं और madhya pradesh के सापेक्ष में हम इसको क्या है समझने वाले हैं। चलिए देखते हैं तो जनजातीय हाट बाजार क्या होते हैं। यानी ये जो जनजातीय हाट बाजार है ये टॉपिक हमारे लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। सबसे पहले तो जनजातीय हाट बाजार क्या है उस पर बात करेंगे अपन। फिर इसके बाद जो है इसकी विशेषता क्या है, विशेषता या विशेषताएं, तो उन विशेषताओं पे बात करेंगे। और तीसरा है कि इसका महत्व क्या है, और फिर हम बात करेंगे कि वर्तमान की चुनौतियों पर, वर्तमान की चुनौतियों पर, और कुछ हम क्या है एग्जाम्पल्स देखेंगे, यानी उदाहरण देखेंगे कि madhya pradesh में कहाँ कहाँ के हाट बाजार प्रसिद्ध हैं। क्लियर। चलिए तो हम जो जनजातीय हाट बाजार पढ़ने वाले हैं ये हमारे सेगमेंट हो गए, इनके तहत हम उनको समझने वाले हैं। और लगभग लगभग प्रश्न इन्हीं में से कुछ एक जो है आने वाला है कि जनजातीय हाट बाजार का महत्व लिखिए, इसकी विशेषताएं बताइए, क्या चुनौतियां हैं। ठीक है, तो इस तरीके से प्रश्न बनने वाले हैं। चलिए तो हाट बाजार की एक इमेज देखते हैं। लगभग हम देखेंगे कि जनजातीय हाट बाजार ऐसे दिखाई देते हैं हमें, अर्थात ये खुले मैदानों में लगते हैं, सामान्यतः रोड के किनारों पर मैदान डिसाइड होते हैं, वहां जाके क्या है हाट बाजार लगते हैं। और इसमें जो दुकान है वो दुकान की पक्की संरचना नहीं होती, ये अस्थायी दुकान होती है जो सामान्यतः जो तंबू जैसी पल्ली होती है उसको तान कर क्या है वो सामान्यतः जमीन पर बिछा कर क्या है अपना जो विक्रय का सामान है वो रखकर यहाँ पर क्या है बिक्री की जाती है। लेकिन केवल जनजातीय हाट बाजार विक्रय का केंद्र नहीं है, ये क्रय विक्रय दोनों का है और एक संस्कृति को संरक्षण और उसका संवर्धन और उसके विकास के लिए भी क्या है ये जनजातीय हाट बाजार जाने जाते हैं। चलिए देखते हैं ये जनजातीय हाट बाजार। इसमें अगर हम देखें तो पा रहे हैं कि इधर जो है ये सब्जी मार्केट है पूरी, क्या है ये सब्जी मार्केट है। और जहां तक हमारी नजर जाए तो वहां पे कुछ और व्यवस्थाएं हो सकती हैं, हो सकता है वहां पे किराना बाजार हो। फिर और आगे देखेंगे हम तो हो सकता है वहां पर क्या है, वहां पर कपड़े बर्तन वगैरह का बाजार हो, हो सकता है मीट मांस मछली वगैरह का बाजार हो। ठीक है, फिर हो सकता है कि कुछ जो है चाट पकौड़ियों की दुकानें हों, तो ये सभी सम्मिलित रूप जो दिखाई देते हैं इसको एक साथ मिलकर क्या बोलते हैं हम? हाट बाजार। ठीक है, बाजार और हाट बाजार में अंतर क्या है? तो बाजार स्थायी हैं, बाजार स्थायी हैं जो प्रत्येक दिन लगते हैं, लेकिन हाट बाजार जो हैं साप्ताहिक होते हैं। क्या होते हैं? साप्ताहिक। तो क्या है का जवाब, यानी हाट बाजार क्या है? तो हाट बाजार जनजातीय समाज या ग्रामीण समाज में एक साप्ताहिक बाजार है जहां पर क्रय विक्रय किया जाता है, क्रय विक्रय किया जाता है। अब इसकी विशेषताएं देख लेते हैं। क्या देख लेते हैं इसकी विशेषताएं? तो विशेषताओं में हम पाएंगे कि पहली विशेषता तो यही है, यानी विशेषता में सबसे पहला पॉइंट क्या आ जाएगा? पहला पॉइंट यह है साप्ताहिक होते हैं। दूसरा, इनका इतिहास, यानी ये किस समय से लग रहे हैं, तो उस पर जब बात की जाए तो ये प्राचीन काल से लग रहे हैं। प्राचीन काल, सिंधु घाटी सभ्यता के समय भी हाट बाजार लगा करते थे, और हाट बाजार जो हैं आज वाले, ये भी सिंधु घाटी सभ्यता की परंपरा को ही आगे बढ़ा रहे हैं। तो इतिहास। फिर इसके पश्चात देख लेते हैं, यहां पर क्रय विक्रय किया जाता है, किया जाता है। फिर हम देखेंगे कि क्या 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 उपलब्ध है यहाँ पर। तो हम देखेंगे दैनिक आवश्यकता की वस्तुएं उपलब्ध होती हैं, उपलब्ध होती हैं। फिर इसके पश्चात हम देखेंगे, कि ये जो हाट बाजार हैं इनमें क्रय विक्रय है और दैनिक उपयोग की वस्तुएं क्या है हमें मिल रही हैं। अगर हमें कार खरीदनी है, मोटरसाइकिल खरीदनी है, तो ये हाट बाजारों में नहीं मिलती। ठीक है, तो हाट बाजार अपने आप में पशु बाजार भी होते हैं, पशु बाजार भी होते हैं। हम अपने पशु क्या है यहां लाकर क्या है क्रय विक्रय कर सकते हैं। नए पशु, जैसे हमें बकरी खरीदनी है तो बकरी खरीद सकते हैं, हमें अपनी बकरी बेचनी है तो बकरी बेच सकते हैं, हमें अपना मुर्गा बेचना है मुर्गा बेच सकते हैं, खरीदना है खरीद सकते हैं। क्लियर, ये है।
हाट बाजार अपने आप में क्या है? हस्तशिल्प बाजार है। यहाँ हमारे ग्रामीण समुदाय, विशेषतः जनजाति समुदाय में जो हस्तशिल्प के तहत जितनी भी वस्तुएं बन रही हैं उनका क्रय विक्रय किया जाता है। खरीदने वाले लोग खरीद के लाते हैं और जिनको बेचना है वो वहां पर बेच के आते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, इसका दिवस पूर्व निर्धारित होता है, पूर्व निर्धारित होता है, जो प्राचीन काल से ही उसी दिवस पर आयोजित होते आ रहे हैं, उसी दिवस पर आयोजित होते आ रहे हैं, होते आ रहे हैं। ये कुछ विशेषताएं हैं। कुछ और विशेषताएं देख लेते हैं अपन। जैसे हम देखेंगे हाट बाजार में आज भी वस्तु विनिमय प्रणाली का प्रचलन देखने को मिलता है, प्रचलन देखने को मिलता है। तो साथियों, आपने देखा होगा कुछ बच्चे कमेंट भी कर रहे हैं कि हमारे यहाँ भी हाट बाजार लगता है। तो यहाँ पर क्या है, हमें वस्तु विनिमय, बार्टर प्रणाली, बार्टर सिस्टम क्या है देखने को मिलता है। अर्थात ग्रामीण जन अपनी जो वनोपज हो सकती है या हमारी कृषि उपज हो सकती है उसको लेके आते हैं। जैसे मैं गया अपने 10 किलो गेहूं लेकर, तो मैंने वहां पर जो मुझे आवश्यकता की चीज़ें मुझे चाहिए, जैसे मुझे 1 किलो मिर्ची चाहिए, तो मैंने मिर्ची वालों से पूछा कि मिर्ची क्या रुपए किलो दी, तो बोले कि 100 रुपये किलो। और अगर हम अनाज के हिसाब से बोले कि इसमें जो है 5 किलो अनाज लगेगा, क्या लगेगा? 5 किलो अनाज। तो मैंने 5 किलो अनाज उनको दे दिया और उसके बदले में मुझे उन्होंने 1 किलो सूखी मिर्ची दे दी, लाल मिर्ची। क्लियर? तो इसको बोलते हैं वस्तु विनिमय प्रणाली। आज भी है।
हाट बाजार के बाहर या प्रारंभ में वनोपज या हमारे कृषि उपज या पशु जैसे मुर्गा कौमा बकरी खरीदी विक्रय का स्थान होता है, स्थान होता है। हम देखेंगे यदि ये हाट बाजार लगा हुआ है जगह पर और ये मुख्य सड़क है, क्या है, मुख्य सड़क है, इधर से भी इधर से भी, लेकिन मुख्य इधर की तरफ है ये मुख्य रास्ता। तो इस रास्ते पर जो लोग अपना सामान बेचने आए हैं, जैसे कि यहाँ पर ये इन्होंने मुर्गा रख लिया, क्या रख लिया, मुर्गा। तो ये अपना मुर्गा यहाँ पे रख लेंगे, मुर्गा यहाँ पर रख लेंगे। ये मुर्गा है, ये क्या है, मुर्गा है। इन्होंने यहाँ पे अपने मुर्गे रख लिए हैं। तो जिनको भी मुर्गा लेना है, जिनको भी मुर्गा लेना है तो मुर्गा का यहाँ से क्या है, भाव ताव करके इनसे मुर्गा खरीद सकता है। और जिसको मुर्गा बेचना है वो इनकी लाइन में खड़ी हो जाए, इनकी लाइन में खड़े हो जाएं तो मुर्गा बेच सकते हैं। तो इस तरीके से क्या है, ये मुर्गा बेचते हैं। अपने मुर्गा का एग्जाम्पल लिया है, अपना खाद्यान्न लेके आए तो खाद्यान्न जैसे महुआ बीन के लाए हैं, क्या लाए हैं, महुआ बीन के। तो महुआ की दुकानें यहाँ पर बेचने वाले भी हैं और खरीदने वाले भी हैं, दोनों हैं। तो यहाँ खड़े होके और जो पैसा आया है उससे बाजार में जाएंगे, हाट बाजार में, और खरीदारी करके ले आएंगे, खरीदारी करके ले आएंगे। क्लियर? तो ये हो गया। फिर इसके पश्चात हम 10वां पॉइंट देखते हैं। हाट बाजार में आसपास के लगभग 10 किलोमीटर तक के गांव की जगह अपन ग्रामीण जन लिखेंगे, तक के ग्रामीण जन, तक के ग्रामीण जन खरीदी विक्रय करने आते हैं, विक्रय करने आते हैं, विक्रय करने आते हैं। फिर हम देखेंगे कि खरीदी विक्रय 10-12 गांव के आ गए हैं। अब इन हाट बाजारों की मूल संरचना को हम समझते हैं और उसमें से भी बहुत सारी विशेषताएं निकल के आएंगी जिनको हम इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि मैं अगर कराता जाऊं तो कम से कम 100 विशेषताएं लिखा सकता हूं, क्योंकि मैंने वास्तविक रूप से क्या है हाट बाजार देखे हैं। चलिए, तो ये हाट बाजार दिख रहा है हमको एक, जिसमें सब्जी भाजी की दुकानें लगी हुई हैं। और दुकानें कैसी हैं तो जमीन पर ही क्या है उन्होंने अपना सामान बिछा लिया है, टोकरियों में है, कोई टाट पट्टी पर है, कोई जो है थैले पर बिछा हुआ है, और इस तरीके से क्या है ये दुकानें हैं। अगर धूप हो रही है तो छाता लगा लिया है, बरसात का समय है तो पीला लगा लिया है, ये पीली पल्ली पल्ली क्या है तांदी है, तंबू जैसा। और इस तरीके से ये हाट बाजार है, हाट बाजार है। अब इसमें इधर भी देखेंगे हम तो इसमें ये सब्जी हमें एक जगह दिखाई दे रही है, यानी सब्जी का मार्केट, यानी पूरे हाट बाजार में सब्जी विक्रय की जो दुकानें हैं वो एक साथ होंगी, वो एक साथ होंगी। ऐसे ही हस्तशिल्प के तहत जो सामान विक्रय की जो दुकानें हैं वो एक साथ होंगी, वो एक साथ होंगी। जैसे हम देख रहे हैं ये क्या है, इसको हम सूप, सूपा या सूपड़ा कह देते हैं, जिससे हम खाद्यान्न को फटकने का यानी उसको साफ करने का काम करते हैं। क्लियर। फिर हम देखेंगे ये टोकरियां हैं, बड़ी अच्छी दिख रही हैं, ये बांस की बनी हुई हैं, ये भी बांस का बना हुआ है, लेकिन इसमें बांस का भी होता है और खजूर का भी होता है। ये देखेंगे हम झाड़ू बने हुए हैं, ठीक है। और ये हम देखेंगे ये बहुत अच्छी टोकरी है, जिसको हम भील जनजाति में बोहनी या पाटी कह देते हैं। इसको हम भील जनजाति में बोहनी या पाटी कहते हैं। शादी के समय वधू के लिए जो कपड़े वगैरह होते हैं और उसका जो जेवर वगैरह का सामान है, इसी बोहनी या पाटी में रखकर ले जाया जाता है। फिर हम देखेंगे आगे इधर तो टोकरी वगैरह, यानी ऐसे ही जो विक्रय करने वाले हैं ये अपने अपने सामान लेके यहाँ पर क्या है बैठे हुए हैं और खरीदार खरीदते हैं, खरीदार खरीदते हैं। जनजाति हाट बाजारों की एक विशेषता और भी है, इनमें जो है इनका जो पेज होता है, स्पेशली जो पेय पदार्थ है, जैसे अगर हम झाबुआ अलीराजपुर धार तरफ जाएंगे तो यहाँ पर ताड़ के पेड़ पाए जाते हैं और ताड़ के पेड़ से उनका जो जूस निकलता है उसको ताड़ी कहते हैं। तो ये यहाँ पर एक साथ जो है ताड़ी की ताड़ी की यहाँ पर क्या है, ये व्यवस्थाएं रखी हुई हैं, अर्थात इनके पात्र हैं, इनके अंदर क्या है ताड़ी, और ये ताड़ी जो है ये लोटे के हिसाब से दी जाती है, यानी लीटर कितना लीटर ये नहीं, इनके पास जो है ये लोटा या लोटी है, इसको लोटी कहते हैं कि 20 रुपए लोटी, 40 रुपए लोटी, 50 रुपए लोटी, इस तरीके से क्या है इसका मूल्य होता है। तो एक लोटी 20 रुपए में मिल रही है, 20 रुपए में, यानी उसको आप पी सकते हैं, नहीं तो क्या है आप उसको पैक करा के घर पे भी ले जा सकते हैं। तो ऐसे जो ये है ताड़ी है, ऐसे ही जो है महुआ की शराब भी मिल जाती है, महुआ की शराब भी मिल जाती है, हमें चावल की शराब भी मिल जाती है, जैसे राइस बियर कहते हैं, राइस बियर कहते हैं। ये जो है इनमें फिर हम देखेंगे ऐसे ही हम देखेंगे कि ये जो मांस बाजार है वो भी, ये जो महिला दिख रही हैं ये अपने घर से क्या है मुर्गा मुर्गी लेके आई हैं और ये यहाँ पे विक्रय करेंगी। अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये मुर्गा मुर्गी खाती होंगी, ठीक है ना, इसका मतलब बिल्कुल नहीं है। जनजाति समाज में मुर्गा मुर्गी इसलिए पाले जाते हैं क्योंकि मुर्गा मुर्गी जो है चलते फिरते एटीएम है। क्या है? चलते फिरते एटीएम। कैसे? अब इन्हें पैसों की आवश्यकता हुई, इन्हें पैसों की आवश्यकता हुई तो अपने मुर्गा मुर्गी पकड़े और जाके हाट बाजार में वहां जाके पहले से ही स्थान है कि यहाँ अगर आप बैठ जाएंगे तो मुर्गा मुर्गी वाले सभी आसपास वाले यहीं आएंगे खरीदारी करने के लिए और विक्रय वाले भी यहीं रहेंगे। तो ये यहाँ पर बैठ गई हैं और खरीदार जो है इनसे मुर्गा, यानी मुर्गा किलो के हिसाब से नहीं, नग के हिसाब से मिलता है। किसके हिसाब से मिलता है? नग के हिसाब से मिलता है। और इसमें भाव ताव होता है, यानी इसका मूल्य पहले से डिसाइड नहीं है कि मुर्गा 500 का मिलेगा, मुर्गा 1000 का मिलेगा, ठीक है। इनने डिमांड करी कि 1000 रुपए का एक मुर्गा देंगे, लेकिन सामने वाला जो खरीदार है वो बोलता है कि नहीं हम तो 700 देंगे। तो ये कहते हैं नहीं 700 नहीं, 700 नहीं 900 में बात रखते हैं। बोले कि ना तुम्हारा ना हमारा, बात रखते हैं अपन 800 की। तो 800 में क्या है अपन तय कर लेते हैं कि 800 रुपए में, 800 रुपए में अपन फाइनल करते हैं कि 800 रुपए में मुर्गा दे दो। तो डिसाइड हो जाता है कि 800 में। अब हो सकता है आपको दूसरे लोग उससे सस्ता दे दें या और महंगा मिल जाए, ठीक है। तो इसमें इन चीज़ों का मूल्य निर्धारित नहीं होता है पहले से कि इतने ही रेट में मिलेगा। यहाँ पर जो है मूल्य का जो रेट है, अर्थात जो मूल्य या ये चीजें हैं, ये जो है यहाँ पे भावताव से डिसाइड होती हैं कि कितने में विक्रय होगा, कितने में विक्रय होगा। एक विशेषता ये भी है, ये भी ऐड कर सकते हैं अपन, ये भी ऐड कर सकते हैं कि मुर्गा या अन्य वस्तु का मूल्य भावताव करके निर्धारित किया जाता है, निर्धारित किया जाता है। तो ये हो गया। अब हम देखेंगे एक विशेषता और बड़ी अच्छी लगती है मुझे, जनजाति हाट बाजारों में जब हम जाते हैं तो वो विशेषता ये है कि ये जो सब्जियां हैं, अब तो जो है हमें देखने को मिल जाती हैं कि किलो के हिसाब से मिल रही हैं, लेकिन आज भी जनजाति मतलब ग्रामीण हाट बाजारों में, स्पेशली जनजातियों में, जनजाति वाले क्षेत्रों में जो हाट बाजार हैं उन क्षेत्रों में हम देखते हैं कि नग के हिसाब से या ढेर के हिसाब से जो है पैसे तय होते हैं। जैसे बैगन बिक रहे हैं, बैगन भटे, तो भटे 20 रुपए किलो हैं, ऐसा नहीं बोलेंगे तो वो ढेर लगा के रख देंगे, ढेर लगा के कि 20 रुपए का ढेर है, एक ढेर कोई भी उठा लो 20 रुपए का है। यदि आप हाट बाजारों में गए होंगे तो आपने ये जो ढेर वाला सिस्टम है ये जरूर देखा होगा। तो ये सब्जी भाजी जो है ढेर के हिसाब से क्या है बेचते हैं। जैसे मच्छी मार्केट में जाएंगे तो वो ढेर के हिसाब से बोल देंगे कि ये वाला ढेर जो है ये 50 रुपए का ढेर है या 100 रुपए का ढेर है। ऐसे ही खाद्यान्न के संबंध में कि इतने रुपए का ये <clears throat> ढेर है, इतने रुपए का ये ढेर है। तो ये महत्वपूर्ण विशेषता हो जाती है, महत्वपूर्ण विशेषता हो जाती है कि ज्यादातर सामान या वस्तु, ज्यादातर सामान या वस्तु ढेर के तौर पर बेची जाती है, बेची जाती है, ढेर के तौर पर बेची जाती है ज्यादातर वस्तुएं। फिर हम देख लेते हैं नेक्स्ट, हर सामान या वस्तु का विक्रय या क्रय, क्रय विक्रय लिखते हैं अपन, क्रय विक्रय स्थान निर्धारित होता है, निर्धारित होता है। इसकी एक विशेषता जिसे बहुत महत्वपूर्ण बनाती है कि इसमें जंगली भाजी, कंदमूल, खरीद विक्रय प्रमुख होता है, प्रमुख होता है। यदि आप अमाड़ी की भाजी आपको चाहिए है तो अमाड़ी की भाजी आपको क्या है, जनजाति हाट बाजारों में, स्पेशली निमाड़ के हाट बाजारों में हमें मिल जाएगी, हमें मिल जाएगी। कंदमूल खाने हैं जनजातियों वाले, जो उनको पता रहते हैं कि ये बहुत महत्वपूर्ण है, जिनके नाम हैं, जैसे गराड़ू, सूरण वगैरह जो हैं ये हमें मिल जाएंगी। फिर इसके पश्चात हम देखते हैं, इसके पश्चात हम देखते हैं कि सब्जी भाजी ये हो गई निर्धारित है। फिर पेय पदार्थ जैसे ताड़ी, मौड़ी, मौड़ी यानी महुआ शराब, महुआ शराब, इनका विक्रय स्थान, इनका विक्रय स्थान भी महत्व रखता है, यानी अलग से क्या है इनका विक्रय स्थान ये भी है। तो इस तरीके से अपन ने क्या है 15 विशेषताएं देख ली, बहुत है हमारे लिए। मैं तो लगातार आपको बताता चलूंगा, 100 तक तो पहुंचा दूंगा, लेकिन यहीं रुकते हैं। अब अन्य प्रश्नों की बात करते हैं, अन्य प्रश्नों की बात करते हैं कि क्या है विशेषता, महत्व देख लेते हैं। क्या महत्व, तो महत्व में हम देखेंगे तो महत्व क्या है इन जनजातीय हाट बाजारों का, तो हम देखते हैं कि ये दैनिक उपयोग की वस्तुओं का क्रय विक्रय का महत्वपूर्ण स्थान है। सप्ताह की जरूरत का सामान हम क्या है एक दिन खरीद लेते हैं, और ये हाट बाजार निर्धारित उसी समय पर उसी दिन लगते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण जो है महत्व है। तो हम फिर जो है हम अपनी संस्कृति से जुड़े हुए सामानों का क्रय विक्रय करते हैं, ये महत्वपूर्ण है। फिर यहाँ हम अपने समाज के अन्य जनों से क्या है मिलते हैं। इन हाट बाजारों में रिश्ते भी तय हो जाते हैं, इन हाट बाजारों में रिश्ते भी तय हो जाते हैं, ये हमारा एक महत्व है। आज भी ये जो हाट बाजार है जनजाति संस्कृति के संरक्षण के, संवर्धन के और विकास के प्रमुख केंद्र हैं, प्रमुख केंद्र हैं। और इसके पश्चात और महत्व देखें तो इनकी स्थानीय आजीविका का एक बहुत बड़ा सोर्स है, बहुत बड़ा सोर्स है जनजाति हाट बाजार। फिर फिर हम देखेंगे कि यही हाट बाजार अब जो है विकसित होकर बड़े बड़े बाजार और बड़े बड़े मेलों के रूप में भी क्या है हमें देखने को मिलते हैं। जैसे madhya pradesh में भगोरिया हाट, तो भगोरिया जो पर्व है, भगोरिया नृत्य है, भगोरिया जो मेला है, वो मेला नहीं है, मुख्यतः क्या है, हाट बाजार है। जिस दिन हाट बाजार लगता है उसी दिन भगोरिया वहां पर क्या है, होली से 7 दिवस पूर्व लगता है। ऐसे ही मड़ई, मड़ई भी क्या है, अपने आप में एक हाट बाजार है जो गौड़ जनजाति में देखने को मिलता है हमें। ऐसे ही हमारे इंदौर में, यानी हम अपन देख रहे हैं उदाहरण, तो उदाहरण के तौर पर हम देखेंगे भगोरिया, भगोरिया हाट, और इसमें आप अपने गांव के आसपास के एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं, क्योंकि आपके क्षेत्र में भी क्या है, हाट बाजार लगते हैं, हाट बाजार लगते हैं। फिर दूसरा हम देखेंगे भगोरिया हाट के बाद मड़ई हाट। मड़ई सामान्यतः मेला होता है, ये भील जनजाति का है और ये गोंड जनजाति का है, ये गोंड जनजाति का है। फिर हम देखेंगे इंदौर में अभी लगता है हुनर हाट, क्या लगता है, हुनर हाट। फिर भोपाल में लगता है जनजाति हाट, जनजातीय हाट, ये महत्वपूर्ण है भोपाल का जनजाति हाट। और आप अपने क्षेत्र के नाम भी लिख सकते हैं, लेकिन ये क्या है, ये बड़े महत्वपूर्ण बड़े मशहूर क्या है, हाट बाजार है। जैसे मंडला का हाट जो है बड़ा प्रसिद्ध होता है, हृदय नगर मंडला में है, वहाँ का हाट बड़ा प्रसिद्ध होता है, रामनगर है वहाँ का प्रसिद्ध है। और अपन पश्चिमी जनजाति क्षेत्र में चलेंगे तो हमें अलीराजपुर में हमें दिखाई देगा बालपुर, तो बालपुर का हाट बाजार भी बड़ा प्रसिद्ध है और वहीं लगता है हाट बाजार के दिन होली से 7 दिवस पूर्व भगोरिया हाट, जो विश्व प्रसिद्ध हो चुका है वहां का भगोरिया। क्लियर? तो ये वो हो गए, तो ये हमने उदाहरण देखे। अब वर्तमान में चुनौतियां क्या देखने को मिलती हैं हाट बाजारों के समक्ष, तो वो है, तो हाट बाजारों के जो स्थान है वो थोड़े से सीमित हो गए हैं। यानी पहले हाट बाजार खुले मैदान में, चौड़े चौड़े मैदानों में लगते थे, आजकल क्या है उन पर अतिक्रमण होता गया है और अब जो है हाट बाजार छोटे से दिखाई देते हैं। तो एक समस्या हमें ये भी है, उनके क्षेत्र सीमित हो गए हैं। नेक्स्ट, अब जो है स्थायी बाजारों ने हाट बाजारों की संकल्पना को थोड़ा सा कम किया है। अब लोगों को सब्जी चाहिए तो रोज मिलती है बाजार में, कपड़े लत्ते चाहिए तो रोज मिलते हैं बाजार में, ठीक है, और भी आवश्यकता की वस्तुएं चाहिए तो रोज मिलती हैं बाजार में। तो इसीलिए अब हाट बाजार की संकल्पना धीरे धीरे कम होती जा रही है। लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी जो है क्रय विक्रय के प्रमुख केंद्रों के रूप में हाट बाजार हैं। और समस्याएं क्या हैं? तो इसमें बाहरी हस्तक्षेप, अर्थात पहले जनजाति हाट बाजार में क्रय विक्रय करने वाले मुख्यतः जो है जनजाति समुदाय से ही होते थे, लेकिन अब लोग जो है उनका सामान सस्ते में खरीदने के लिए वहां पे पहुंच जाते हैं और अपना सामान जो है, जो घटिया सामान है, वहां बेचने की कोशिश करते हैं। ये बहुत बड़ी समस्या है, बहुत बड़ी समस्या है। ठीक है, चोरी जैसे जो है यहाँ पे कृत्य दिखाई देते हैं, जेब कतरे घूमते रहते हैं, एक बहुत बड़ी समस्या दिखाई देती है हमें। ठीक है, बहुत बड़ी समस्या दिखाई देती है। ठीक, और महत्व में एक पॉइंट और जोड़ सकते हैं, जनजाति हाट बाजारों में जो विक्रय कर रहे जो दुकानदार हैं उनमें ज़्यादातर हमें महिलाएं मिलेंगी। तो जनजाति हाट बाजार महिला सशक्तिकरण का एक क्या है, विशिष्ट स्वरूप है। अर्थात महिलाएं घर के मुखिया के तौर पर क्या है, यहाँ पर हाट बाजारों में विक्रय का कार्य करती हैं। विक्रेता के रूप में महिलाएं ज़्यादातर हमें बैठी हुई दिखाई देती हैं। जैसे हमने कई इमेज में देखा है, कई इमेज में देखा है कि जैसे वो दादी मुर्गा बेचने आई थी वो भी, और देखिए ये सब्जी बेच रही है, ये भी महिला है, ये देखिए ये भी महिला है। ठीक है, ज़्यादातर हमें क्या है, महिलाएं दिखाई दे रही हैं। तो जनजाति हाट बाजार की एक महत्वपूर्ण विशेषता ये भी है कि इनमें महिलाएं ज़्यादातर क्या है, हमें विक्रय करती हुई दिखाई देती हैं। देखिए जिस फोटो में हम देखेंगे उसमें ज़्यादातर हमें क्या है, महिलाएं दिखाई देंगी। तो एक बहुत बड़ा महत्व है। देखिए तो ज़्यादातर जो है महिलाएं ही दिखाई देती हैं जनजाति हाट बाजारों में। तो ये महिला सशक्तिकरण का एक बहुत बड़ा केंद्र है जिसमें महिला को आज़ादी दी गई है कि वो भी जो है घर चला सकती है। देखिए विक्रय करके जो है अपना घर का संचालन कर रही हैं, एक बहुत बड़ी बात है। ये जनजाति समुदाय से पूरे समाजों को सीखनी चाहिए। ये बहुत महत्वपूर्ण इनका एक क्या है, महत्वपूर्ण विशेषता और ये गुण है, महत्वपूर्ण गुण है। फिर हम देखते हैं कि और क्या चुनौतियां इनके समक्ष वर्तमान में है। तो अब और चुनौतियों में हम देखेंगे तो जो वस्तु विनिमय प्रणाली थी, वाटर सिस्टम, वो थोड़ा सा कम होता जा रहा है। अब लोग क्या है, पैसे से चीजें खरीदते हैं, वस्तुएं खरीदते हैं। पहले अपने वनोपज या खाद्यान्न जो कृषि उपजें हैं उनसे क्या है, सामान खरीदते थे, लेकिन आजकल ये जो है ऐसा नहीं। अब जो है पहले जनजाति हाट बाजारों में हस्तशिल्प का सामान ज़्यादा मिलता था, आजकल चाइना का प्रोडक्ट जो है जनजाति हाट बाजारों तक पहुंच चुका है। हमें पहले खिलौने मिलते थे हमारे जनजाति समुदाय के द्वारा बनाए हुए, लेकिन वो खिलौने अब जो हैं चाइना के मार्केट से आकर यहाँ तक पहुँच चुके हैं, वो दिखाई देते हैं। तो अब जो है हाट बाजारों में जो है ज़्यादातर भीड़ भाड़ दिखाई देती है, एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि जो है सकरे होते जा रहे हैं उनके क्षेत्र, एक बहुत बड़ी समस्या है।
तो इस तरीके से क्या है, हमने madhya pradesh में जनजाति हाट बाजार को समझा है, जनजातीय हाट बाजार को समझा है। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, आपके सारे डायमेंशंस क्लियर हुए होंगे और आपने समझा होगा कि जनजाति हाट बाजार क्या है, हाट बाजार क्या है। तो सामान्य बाजार और हाट बाजार में क्या अंतर है वो भी हमने समझा। तो सामान्य <coughs> बाजार जो है वो दैनिक होते हैं, रोज लगते हैं, लेकिन हाट बाजार जो है ये साप्ताहिक होते हैं, सप्ताह में एक दिन लगते हैं और पहले से ही डिसाइड है कि किस दिन लगने हैं। जैसे किसी क्षेत्र में सोमवार को लगता है तो सोमवार को, जैसे अगर मान लीजिए कि ये हाट बाजार है, ये क्या है, यहाँ पर हाट बाजार लगना है और यहाँ लगना है सोमवार को, तो प्रत्येक सोमवार को यहाँ पर क्या है, हाट बाजार लगेगा। और इस हाट बाजार में खरीदी करने के लिए आसपास के लगभग 10-12 किलोमीटर के क्षेत्र के गांव के जितने भी लोग हैं सब खरीदारी करने के आएंगे, सब खरीदारी करने के लिए यहाँ पर क्या है आएंगे और उतना ही सामान ले जाएंगे जितनी जरूरत है। ज्यादा भविष्य का नहीं सोचते हैं जनजाति समुदाय, ये प्रकृति पर ज्यादा निर्भर हैं। उनको पता है कि ईश्वर है, प्रकृति है, सब देगी, क्यों जबरदस्ती स्टोर करें, क्यों जबरदस्ती स्टोर करें। तो लगभग 7 दिन का 10 दिन का सामान ही खरीद कर ले जाते हैं, क्योंकि फिर से अगले सप्ताह में, यानी अगले जो सप्ताह में जो दिन है, जैसे सोमवार है तो अगले सोमवार को फिर से आना है, जरूरत पड़ी तो सामान फिर से ले जाएंगे। तो ज़्यादा स्टोर करने की प्रवृत्ति इनमें क्या है, दिखाई नहीं देती है। बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी बात है। तो इस तरीके से हमने madhya pradesh के जनजाति हाट बाजारों को समझा और कुछ एग्जाम्पल्स भी देखे हमने बहुत महत्वपूर्ण, और कुछ एग्जाम्पल्स आप खुद अपने आसपास के क्षेत्रों के लिख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। मुझे उम्मीद है आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कोई डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।